दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसे आप तुरंत बना के खा सकते हैं। ये है इंस्टेंट कुकर कुकर वाली Sambhar, जिसे बनाने में ना झंझट है और बहुत ही आसान है। तो यहाँ मैंने हाफ कप के करीब दाल लिया है, तुअर दाल। आप चाहे तो कोई और भी दाल ले सकते हैं, लेकिन तुअर दाल का ही यूज होता है Sambhar में। तो यहाँ अच्छे से मैंने वॉश कर लिया। अब मैं कुकर में थोड़ा सा ऑयल गर्म करूँगी यहाँ पर, और ऑयल गर्म करने के बाद अब जीरा, राई जाएगा और हींग इसमें हम थोड़ा ऐड करेंगे। हींग से डाइजेशन डाइजेस्ट खाना अच्छे से होता है, इसलिए हम इसका यूज़ करते हैं। थोड़ा सा कड़ी लीव्स, ये सारी चीज़ों को चड़कने के बाद यहाँ पे मन चाहे मैंने सब्जियाँ लिया है। जैसे मैंने लिया है यहाँ पे प्याज, इसे अच्छे छोटे छोटे प्याज जो आते हैं ना Sambhar वाले, वो मैंने यहाँ पे कट कर ली। इससे Sambhar अच्छा बनता है। तो एकदम हल्का इसे हम भून लेंगे। और मन चाहे सब्जी आप इसमें कोई और कुछ भी ले सकते हैं। यहाँ मैंने कद्दू का यूज़ किया है, कैरेट का यूज़ किया है, बैगन है और उसके बाद कैप्सिकम है, ये कैप्सिकम है यहाँ पे, और टमाटर भी मैंने लिया है। आप चाहें तो इसमें ड्रम स्टिक वगैरह भी का भी यूज़ कर सकते हैं, कोहड़ा वगैरह का भी, कोई भी सब्जी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे अच्छे में से हम भून लेंगे। ये जो Sambhar है ना, ये तुरंत भी बन जाता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, है। इसमें अब थोड़ा सा हम टमाटर ऐड कर देते हैं दो। तो और ये Sambhar क्या है ना, बाहर का Sambhar क्या होता है ना कि आपको जब भी मिलता है तो उसमें पानी ज़्यादा रहता है, सब्जी की मात्रा कम रहती है। मैंने एक हल्दी का पाउडर एक टीस्पून और एक टीस्पून रेड मिर्ची का पाउडर, थोड़ा सा सब्जी मसाला एक टीस्पून लिया और एक स्पून नमक। अब यहाँ पे मैंने Sambhar मसाला लिया है, वो मैं थोड़ा सा इसमें ऐड कर देती हूँ एक टीस्पून के करीब। और अब हम इसे अभी अच्छे से भून लेते हैं। यहाँ पे इसे भूनने के बाद ना अब हम यहाँ जाएगा मिर्ची लहसुन का थोड़ा सा पेस्ट जो मैं पहले से बना के रखा था वो ऐड कर दिए मैं। और अब इसमें इसे भी हम अच्छे से लगातार भून लेंगे। अब इसमें जाएगा दाल जो मैं वॉश करके लिखी रखी थी, वो भी मैंने ऐड कर दिया। और अब हम इसे भी चला लेते हैं। इसका गैस का आंच ना हमें एकदम कम रखना है ताकि ये बैठ ना जाए। और अब इसमें थोड़ा सा गुड़ हम ऐड करेंगे। गुड़ से ना आप सांब, बाहर का Sambhar और थोड़ा सा इमली का पानी, आप बाहर का Sambhar खाए होंगे आपको थोड़ा सा मीठा Sambhar लगता होगा, खट्टा मीठा थोड़ा सा लगता होगा, पूरा कम्प्लीटली मीठा नहीं रहता है। मैंने यहाँ गुड़ का थोड़ा टुकड़ा ऐड किया, जितना मैंने तीन कप के करीब यहाँ पे पानी ऐड कर दिया। ज़्यादा हमें पानी ऐड नहीं करना है, इन्हें तो कुकर से ना <laughs> पानी ज़्यादा डालने पे कुकर से पानी बाहर निकल आएगी और आपका Sambhar अच्छे से पकेगा नहीं। तो यहाँ ऐड करने के बाद अब हम तीन टी तीन विस्टल तक इसे पकाएंगे, तीन सीटी तक। तो और इसका गैस का आँच हम मीडियम रखेंगे। ये देखिए ये मेरी Sambhar तैयार हो गई है, तीन सीटी हो चुकी है। तो अब हम इसे अच्छे से चला लेते हैं, ये देखिए। और अब हम इसका फिर से हमें तड़का लगाना है। थोड़ा सा पानी हम यहाँ पे और ऐड कर देते हैं क्योंकि Sambhar यहाँ पे मुझे गाढ़ा लग रहा है। और थोड़ा सा नमक ऐड कर चुके हैं, बहुत ज़्यादा मैंने यहाँ नमक ऐड नहीं किया क्योंकि आपको याद होगा कि पहले भी मैंने नमक ऐड किया था। तो अब यहाँ पे हम एक पैन में घी गर्म करेंगे। घी से ना Sambhar का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। और यहाँ जाएगा जीरा घी में। उसके बाद अब हम ऐड कर देंगे दो से तीन रेड मिर्ची। यहाँ पे अगर आपके पास कश्मीरी चिली है ना, मिर्च है ना, तो वो भी थोड़ा सा ऐड कर दीजिए, थोड़ा सा कड़ी पत्ता।
वो तीनों को अब, अब हम अच्छे से इसका छोका लगा लेते हैं। ये देखिए, अब थोड़ा सा मैं इसमें कश्मीरी रेड मिर्च यूज़ कर दी हूँ ताकि इससे टेस्ट अच्छा आएगा। थोड़ा सा Sambhar मसाला, Sambhar मसाला कश्मीरी लाल मिर्च ना दोनों को आप आपको इसमें डायरेक्ट नहीं डालना है क्योंकि ये जल जाएगी। जब गैस बंद कर दे तब डालें। और अब हम इसका छोका इसमें लगा देते हैं और अब हम इसे अच्छे से चला लेते हैं। आपको दिख रहा होगा Sambhar कितना अच्छा बना है। और ये सच बताऊँ, ये तुरंत बन जाता है और मुझे बनाने में हम मैं क्योंकि मैं Sambhar हमेशा बनाती हूँ। यहाँ क्रश्ट क्या हुआ, मैं नारियल यूज़ की हूँ, वो मैं इसमें ऐड कर दी। इससे ना Sambhar का टेस्ट काफ़ी टेस्ट अच्छा हो जाएगा, ऑप्शनल है। और तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को Like एंड Subscribe कर दीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। और ये Sambhar प्लीज़ ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिए, आप मैं आपको एकदम अच्छा लगेगा ये Sambhar. Thank you.